नमस्कार स्टूडेंट्स, मैं Sweety Salecha, लेक्चरर मैकेनिकल, आपको थर्ड ईयर का एक सब्जेक्ट ADVANCE WORKSHOP TECHNIQUES, जिसका कोड है ME306, आपको इस साल पढ़ाऊंगी। तो लास्ट ईयर आपने, अ, 209 वर्कशॉप टेक्नोलॉजी पढ़ा था, जिसमें आपने कुछ machine tools and machine tool geometry इत्यादि के बारे में पढ़ा था। बट अब इस साल हम कुछ और मशीन टूल्स के बारे में पढ़ेंगे, जिस, जिसको कि हम बोल रहे हैं ADVANCE WORKSHOP TECHNIQUES। इस सब्जेक्ट में आपको कुछ न्यूअर मशीनिंग मेथड्स और, अ, मशीन्स जो कि आपको प्रिसीजन मशीनिंग, जैसे कि आपने पहले भी पढ़ा था, जॉब्स आपके बन रहे थे लेथ में, शेपर में, बट इसकी जो क्वालिटी है वो आपकी metal finish, uh, surface finish quality and precision are more than the, the, the simple basic machines. These are the lathe and the shaper and drilling etcetera. Now हम इसको ब्रीफ कर लेते हैं। तो फर्स्ट चैप्टर है आपका मेटल कटिंग शोज। ये आपने पहले भी देख रखा है, अ, वर्कशॉप्स में अगेरा, वगैरह में कि जॉब को कट करने के लिए सपोज टू बी रॉड्स या फिर कोई भी मेटल का वर्क पीस है तो उसको कटिंग करने के लिए जो स्पेशल मशीन होती है इसको हम बोलते हैं मेटल कटिंग शोज। दूसरी होती है बोरिंग मशीन। लास्ट क्लास में आपने ड्रिलिंग के बारे में पढ़ा था। जो ड्रिल्ड होल होते हैं उनको एनलार्ज करने के लिए हम जो जिस मशीन का या जिस प्रोसेस का यूज़ करते हैं उसको हम बोलते हैं बोरिंग। बोरिंग मशीन्स, इसमें भी हम इसके क्लासिफिकेशन, इसकी specific use and jig boring machine के बारे में पढ़ेंगे। इसमें आपके दो तीन, अ, लेक्चर इसमें भी लगेंगे। Then आपके very important machine, third machine is the third chapter है आपका मिलिंग मशीन। मिलिंग मशीन आपके सब्जेक्ट का बहुत सारा पोर्शन कवर करती है, एज वेल एज आपके जो प्रैक्टिकल होते हैं उसमें भी आपके मिलिंग मशीन के काफ़ी सारे जॉब्स आपको बनाने हैं। तो मिलिंग मशीन क्या होती है? मिलिंग मशीन में जनरली आप लोगों ने देखा था कि आपका वर्क पीस मूव कर रहा था या फिर रोटेटिंग जॉब होते थे, बट मिलिंग मशीन में आपके रोटेटिंग कटर होता है। रोटेटिंग कटर होता है जो आपका टूल होता है और उसके द्वारा आप जॉब बनाते हो। इसमें काफ़ी सारे टाइप के जॉब्स बन जाते हैं जो कि आपके लेथ में भी बनते थे, जैसे कि facing, slotting, T slot, gear cutting, indexing, ये सारे इसमें होते हैं। और इसमें आपके सबसे थोड़ी बहुत कैलकुलेशन इस सब्जेक्ट में जहाँ आती है वो इसी में आती है, that is the indexing of the job, indexing mechanism, ये सारा इसमें इसके अंतर्गत आप पढ़ोगे। इस चैप्टर को, अ, कंप्लीट करने में आपको सिक्स टू सेवन टर्न लग जाएंगे, आप सिक्स टू सेवन लेक्चर्स लग जाएंगे। जैसा कि आपको मैंने बोला था कि इस, इसमें हम कुछ फिनिशिंग प्रोसेस भी पढ़ेंगे। तो फोर्थ चैप्टर है आपका ग्राइंडिंग एंड ग्राइंडिंग मशीन। तो ग्राइंडिंग क्या होता है?
जब भी आपका वर्क पीस होता है उसके ऊपर की सरफेस को अगर आपको फिनिश करना है तो उसको फिनिश करने के लिए जो टूल यूज़ करते हैं उसको हम बोलते हैं ग्राइंडिंग व्हील। तो ग्राइंडिंग मशीन में आप क्या करोगे, ग्राइंडिंग मशीन इसको भी हम डिटेल में पढ़ेंगे, इसका क्लासिफिकेशन, इस व्हील को कैसे बनाया जाता है, आप मार्केट में जाते हैं तो इसे कैसे परचेज करेंगे, ये सारी चीज़ें इस चैप्टर में इंक्लूडिंग है। इसके अलावा some classification and the selection of the grinding wheel, इसमें भी आपको सिक्स टू सेवन टर्न लग जाएंगे। Then आपको जैसे कि आपको एडवांस बोला है तो जनरल लेथ आपने पढ़ी थी या फिर इंजन लेथ आपने लास्ट ईयर पढ़ी थी, इस साल आप पढ़ोगे कैप्स्टन एंड टरत लेथ। ये आपके large job as well as ये ऑटोमेटिक मशीन है, इसको हम बोल सकते हैं it is a fully और सेमी ऑटोमेटिक लेथ्स। इसमें जो आपका जॉब टूल होल्डर होता है उसको हम बोलते हैं टरेट। टरेट के अंदर आप मैक्सिमम सिक्स टूल्स आप इसमें होल्ड कर सकते हो। इस कैप्स्टन एंड टरेट लेथ में भी इंडेक्सिंग होती है तथा इसमें हम बार फीडिंग मैकेनिज्म यूज़ करते हैं ताकि इसमें कंटिन्यूअस एंड मास प्रोडक्शन हम लोग कर सकें। तो ये भी बहुत ही इंटरेस्टिंग चैप्टर है, एज वेल एज थोड़ा सा टिपिकल भी है क्योंकि इसके मैकेनिज्म जैसे कि turret indexing mechanism and bar feeding mechanism थोड़े समझने में हार्ड होते हैं। तो जब भी ये चैप्टर हम करेंगे आपको यहाँ पर प्रेजेंट रहना है। इसके बाद में एडवांस टेक्नोलॉजी है तो आपका सिक्स्थ चैप्टर आ जाता है ऑटोमेटिक मशीन्स। इसमें आपकी various types of automatic machines के बारे में बताया गया है, जैसे कि आपके switch type automatic screw machines, turret type, turret type screw machines and transfer machines. Transfer machines कहाँ यूज होती है? जब आप किसी फैक्ट्री में, इंडस्ट्री में प्रोडक्शन स्टार्ट करते हैं तो मटेरियल पूरे तरह से ऑटोमेटिक होता है, तो इन लाइन ट्रांसफ़र एक, एक ऑपरेशन के बाद कंटिन्यूसली जॉब आपका दूसरे ऑपरेशन के लिए शिफ्ट किया जाता है। तो इस तरह से जो मशीनिंग होती है जो आपके प्रोडक्शन में और मास प्रोडक्शन में काम आती है उसको हम बोलते हैं transfer machining and rotary indexing table and ये this all are the automatic machines. इसको हम डिटेल में पढ़ेंगे जब हम ये चैप्टर लेंगे। इसके बाद में मैंने आपको बताया था इसमें हम कुछ फिनिशिंग प्रोसेस के बारे में भी पढ़ेंगे। तो चैप्टर नंबर सेवन्थ है आपका मेटल फिनिशिंग प्रोसेसेस। तो इसमें आप पढ़ेंगे कि फिनिशिंग का पर्पज क्या है और कौन-कौन सी प्रोसेस पढ़ेंगे। तो मेटल फिनिशिंग प्रोसेसेस आप पढ़ोगे lapping, super finishing, polishing and buffing processes, और इसमें आप लोग हॉर्निंग मशीन के बारे में भी पढ़ेंगे। Chapter number eight आपका है maintenance of material machine tool, maintenance of machine tools. तो मेंटेनेंस ऑफ मशीन टूल्स के अंतर्गत आप किसी भी मशीन टूल या मशीन का आप मेंटेनेंस कैसे करते हैं, उसकी क्या डिफरेंस, डिफरेंट स्टेप्स होती है और इसमें आपको क्या, कैसे आप उसकी प्रॉब्लम को रेक्टिफाई करोगे, ये सब कुछ आपको बताया जाएगा। Then ninth, किसी भी मशीन में आपको अगर बहुत ही अच्छी क्वालिटी की मशीन भी आपको दे दी जाए, पर अगर उसका इंस्टॉलेशन ठीक नहीं है, इंस्टॉलेशन ठीक नहीं है तो आपका क्या होगा, वो पूरा आउटपुट नहीं दे पाएगी। इनिशियल में तो आपको क्या होगा, जब उसकी एफिशिएंसी हाई रहेगी तो मशीन फिर भी आपको आउटपुट दे देगी, बट बहुत ही जल्दी उसकी लाइफ स्पान कम हो जाएगी। इसलिए installation and testing of the machine is the very important part of the machining. इसके बाद हम लोग बात कर लेते हैं 306 आपका 306 की एक वर्कशॉप आएगी पर वीक, जिसमें आपके प्रैक्टिकल्स हैं। जैसे मैंने आपको बताया था प्रैक्टिकल्स में काफ़ी सारा पोर्शन आपका क्या है, मिलिंग मशीन का है। तो फर्स्ट आपका आ जाता है फेस मिलिंग ऑपरेशन, सेकंड आ जाता है आपका gear cutting on a milling machine, third आपका आ जाता है कीवे कटिंग ऑन शाफ्ट, ये भी आप मिलिंग मशीन में ही करेंगे। एक्सरसाइज ऑन गैंग मिलिंग, ये भी एक मिलिंग मशीन का ऑपरेशन है। Then job on capstan and turret lathe, ये आपको मैं थियोरेटिकली बताऊंगी। Then job on grinding machine, grinding machine में आपके तीन जॉब हैं, surface grinding, cylindrical grinding and centreless grinding. Then आपके है milling cutter grinding on tool and cutter grinder. तो जो आपकी ग्राइंडिंग मशीन होती है वो टूल एंड कटर्स की भी ग्राइंडिंग करती है, that means कि उनकी एजेस जो शार्प नहीं रह जाती उनको शार्पन करना। जॉब यूजिंग कॉपिंग अटैचमेंट, ये सब आपको मैं आपको आपकी जब भी वर्कशॉप होगी तब मैं आपको बताऊंगी। Then इसका लास्ट टेंथ चैप्टर है आपका exercise on honing and lapping machine, super finishing, practice and maintenance of milling, grinding and lathe machine. जैसे कि मैंने बताया था कि एक अच्छा इंजीनियर होता है वो उसको इंस्टॉलेशन से लेके मशीन के ऑपरेशन और मेंटेनेंस सभी के बारे में नॉलेज होना चाहिए, कैसे फिनिशिंग होती है जॉब की। तो ये सारा चैप्टर आपको ADVANCE TECHNOLOGY बताएंगे। लास्ट ईयर भी आपने वर्कशॉप टेक्नोलॉजी पढ़ी थी, तो आपके पास बुक होगी हजारा एंड चौधरी।
आप workshop technology second by B S Raghuvanshi भी यूज कर सकते हैं। ये दो बुक्स मैं आपको रेफ़र कर रही हूँ। इसके अलावा बी एस रघुवंशी आपको हिंदी में भी मिल जाएगी, तो आप सर, सर्च कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आपको और भी हिंदी बुक्स चाहिए तो आप लोग रेफ़र करते हैं कोड बुक, किसी भी एक कोड बुक को आप रेफ़र कर सकते हैं। तो हम जो है नेक्स्ट चैप्टर आपका स्टार्ट करेंगे with milling machine. Milling machine क्या होती है, क्या उसके वर्किंग प्रिंसिपल होते हैं, क्या उसके स्पेसिफिक स्पेसिफिकेशंस होते हैं। तो हम स्टार्ट फ्रॉम और थर्ड चैप्टर मिलिंग मशीन।